नमस्कार मैं हूराजन कुमार आप देख रहें न्यूज पियार न्यूज रूम से इस बड़त हम जूरे हैं आपके साथ न्यूज पियार का ख़बर का जो असर हुआ है वो आपको हम बताते थे हैं लेकिन इससे पहले आपको बता दे कि वाइरल वाइस सोनू के बारे में जो की वाइरल वाइस सोनू पे जो सीम नितीज कुमार का जो कटास था जो लगातार प्रतिकिरिया चल रही थी नेताओं का पिकनिक एस्पोर्ट जो बन चुका था कल्यान बिगा लेकिन अब जो जमुई जिले के नकसली एरिया यानि फतेपूर से जो वीडियो निकल कर सामने आई थी और उस ख़बर को सबसे पहले निउस पियार नहीं चलाया था कि एक दस वर्षिये दिव्यांक लर्की यानि सीमा पैदल एक किलो मीटर एक पैर के सहारे जाती थी और परहाई की अपनी पूरी करती थी उसकी मंसा थी कि बड़े होकर मैं टीचर बनू देकिन इस पे किसी का कोई नजर नहीं पर रहा था न्यूस पियार के पास ये ख़बर सामने आई तो इस ख़बर को सामने आने के बाद सबसे पहले इस ख़बर को न्यूस पियार नहीं दिखाया था और नीज़ प्यार को दिखाने के बाद जो खवर का रियक्षन हुआ और जो एक्षन हुआ है डीएम खुद वहाँ पहुँचे हैं फतेयपूर में और पहुँचने के बाद सीमा से बात्चित किया गया है बात्चित के दोरान क्या कुछ है आप इस वीडियो को पहले देखिए दस वर्सिये दिव्यांग सीमा के जज़बे को जम्मुई डीयम ने किया सलाम ट्राइ साइकल देकर परहाई उचित विवस्ता का दिया भरोसा बिहार के वाइरल वाय सोनू के बाद अब जम्मुई जीले के फतेयपूर गाउं की दस वर्सिये दिव्यांग सीमा की परहाई के प्रती जज़बे को लोग सलाम कर रहे हैं जम्मुई जिलादिकारी खुद उनसे मिलने उनके गाउं फतेयपूर जा पहुँचे उनके परिजनों का हाल चाल लिया मोके पर डियम ने दिव्यांग सीमा को ट्राइ सैकिल देकर उनके परिजनों को आगे भी चित मदद करने का भरोसा दिया आपको बताते चले कि चार साल पहले सरक दुरगटना की सिकार हुई सीमा एक पैर से दिव्यांग हो गई फतेपुर गाओं की दस बरसी है सीमा के पिता खीरन मांजी और माता बेवी देवी मेहनत मजदूरी कर किसी तरह घर चलाती है सीमा एक सब्ता पहले ही उतकरमिक मद्ध विद्याले फतेपुर में कक्छा चार में नामांकन हुआ था अपने घर से एक किलोमीटर के दूरी त्वस्त विद्याले में वह पैदल परहाई करने जाती थी यानि इस खबर को वाइरल होने के बाद ही निउज पियर इस खबर को दिखाया था असर होने के बाद डियम खुद वहाँ पहुंचे और डियम खुद वहाँ बोलें कि एक नीजी संस्थान के द्वारा चलाए गई खबरों को देखते हुए मैं यहां पहुंची हूँ और सीमा के जजबों को मैं सलाम करती हूँ न्यूज प्यार के पूरी टीम सीमा के जजबों को सलाम करती है